बिहार के muzaffarpur से बड़ी खबर सामने आई है। कारोबारी के बेटे के लापता होने के बाद परिजनों की शिकायत थी कि police FIR दर्ज नहीं कर रही है। अब इस मामले में FIR दर्ज हो गया है और police का बड़ा बयान भी सामने आया है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। हमने आपको खबर दिखाया था कि muzaffarpur के जो कारोबारी हैं, बड़े कारोबारी हैं, गोपाल सिंह का बेटा नमन कुमार लापता है। परिजन परेशान हैं और किस तरह से police के सामने गुहार लगा रहे हैं। तस्वीरें निकलकर सामने आई थी कि police से गुहार लगा रहे हैं परिवार वाले, लेकिन police FIR करने को तैयार नहीं है। इस मामले में बहुत कुछ सामने आया है और इस मामले में अब police की तरफ से FIR दर्ज किया गया है। आखिरकार मीडिया की अगर कहा जाए, मीडिया ने इसमें हस्तक्षेप किया और मीडिया में जब खबरें चलाई गई, खास करके darsh news पर हमने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया और उसके बाद police ने अब इस पर zero FIR करके जो घटना स्थल है वहाँ की police थाने पर ये केस दर्ज करवाया है। तो इस संबंध में बड़ा बयान आया है जो muzaffarpur के सिटी एसपी है विक्रम सिहाग, क्या कुछ कह रहे हैं इस पूरे मामले पर, पहले आप उनका बयान सुन लीजिए।
इसमें जो सदर थाना क्षेत्र में है एक आवेदन प्राप्त हुआ है, जिसके अंतर्गत जो परिजनों ने आरोप लगाया है कि जो उनका लड़का है वो 21 तारीख को घर से निकला था और उसके बाद जो उस अपने दोस्तों के साथ और उसके बाद वो लौटा नहीं है। उसके बाद इनके परिजनों का कहना है कि उनके जो दोस्त हैं उन्हीं के जो द्वारा है इसके ऊपर जो है हत्या का और या नदी में डुबो के इस जो इस टाइप का आवेदन उन्होंने दिया है, जिस पे वो अपना प्राथमिकी दर्ज करवाना चाह रहे हैं, जिस पे थाना के द्वारा प्राथमिकी दर्ज कर दी गई है। उस संबंध में जो तथ्य सामने आया वो ये है कि जिस दिन जो लड़का गया उसके ही अगले दिन जो है, जो उसके दिन है मुंगेर जिला अंतर्गत सोजी घाट में जो है कुछ लड़के नहाने के लिए निकले थे, जो जिसमें एक लड़के का परिवार भी था। उसी दरमियान जो है अभी तक के जो तथ्य आए हैं उसमें यह है कि दो लड़के जो है नदी में जो है उनका डूबने का जो बात आया, उसके बाद जो है एक लड़का वहाँ बच गया और दूसरे एक लड़के का फिर पता नहीं चला। बाद में जो उनके साथ के दोस्त जो थे उनके द्वारा बताया गया कि जो लड़का है वो जो डूबा है वो उनका दोस्त था जिसका नाम नमन था, और उसी संबंध में जो उनके परिजन है उनका उनके दोस्तों पे ही आरोप लगाया गया। परिजनों का भी ये कहना है कि जो डूबने की बात है वो गलत है, वो भ्रामक है और ये जो उनके दोस्त हैं उन्होंने उनकी हत्या कर दी है या फिर कहीं उनका बेटा कहीं और भी हो सकता है। इस संबंध में जो है प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। जो है यहाँ सदर थाना से कासिम बाज़ार थाना को जो इन्होंने आवेदन यहाँ पर दिया, क्योंकि घटनास्थल वहाँ का है इसलिए प्राथमिकी कासिम बाज़ार थाना को जो है दर्ज कर ली गई है। उसके अंदर जो है अब अग्रिम अनुसंधान जारी कर शुरू हो गया है और यहाँ से भी जो सदर थाना है वहाँ से भी हम लोग एक जो है टीम बना रहे हैं जो कासिम बाज़ार थाना के साथ संयुक्त रूप से जो है तथ्यों को सामने लाने के लिए जो है काम करेगी। साथ ही जो वहाँ पर जो जिस स्थान पर डूबने की बात है वहाँ पर जो है एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ने लगातार तीन दिन तक काफ़ी प्रयास किया, परंतु अभी तक जो है वहाँ से रिकवरी नहीं हो पाई है। और जो अभी जो अग्रिम तथ्य हैं, जो भी परिजनों के जो डाउट्स हैं और जो भी उनका अंदेशा है, उन सभी पॉइंट पे police पूरी गहनता के साथ और पूरे साइंटिफिक तरीके से जो है अनुसंधान करके और हमारा प्रयास रहेगा कि जो परिजन हैं उनको जितने भी तथ्य हैं उनसे लगातार अवगत कराते रहें। और इसमें जो है जो भी तथ्य अभी तक आए हैं वो ऑन the record हैं। परिजनों को पहले वहाँ भी जो है मुंगेर ज़िला में भी आवेदन देने के लिए बोला गया था, परंतु परिजन इस बात पर थे कि हम आवेदन यहीं देंगे। तो इसके बाद इन्होंने आवेदन यहाँ दिया, जिसको फिर बाद में जो नया कानून उसके प्रावधान के हिसाब से प्राथमिकी को ऑनलाइन ही जो है zero FIR करके वहाँ पर रजिस्टर कर दिया गया और अनुसंधान जारी हो गया।
तो आपने सुन लिया बयान, क्या कुछ कह रहे हैं जो सिटी एसपी हैं विक्रम सिहाग, बता रहे हैं घटना के बारे में कि क्या कुछ घटनाक्रम है और किस तरह से परिजनों के कहने पर जब FIR दर्ज किया गया, यहाँ से zero FIR दर्ज करके जो घटना स्थल मुंगेर है दरअसल वहाँ पर FIR दर्ज करवाया गया है और police की टीम बनाई गई है, Muzaffarpur की भी जिसमें टीम शामिल रहेगी और जो पटना Muzaffarpur सदर की जो टीम है वो शामिल है और जो जो ऑकरेंस है यानी घटना स्थल है वहाँ का जो थाने जहाँ पर FIR दर्ज किया गया है, दोनों टीम मिलकर इस पूरे मामले का अनुसंधान करेगी। इस मामले के बारे में उन्होंने बताया कि Muzaffarpur के भिकनपुर गांव का जो निवासी हैं और बड़े कारोबारी हैं गोपाल सिंह का बेटा नमन सिंह, जिसकी उम्र तेईस वर्ष है, वो पिछले चार दिनों से गायब है। अपने दोस्त के बुलावे पर वो गया था और अब तक नहीं लौटा, जिसको लेकर परिजनों में आक्रोश था और परिजन माता पिता जो हैं वो चाहते थे कि इस मामले में police पर कार्रवाई नहीं करने का उन्होंने आरोप लगाया था और कहा था कि जब police के सामने वो FIR दर्ज कराने पहुंचे तो police ने बदसलूकी की और police FIR दर्ज करने से इनकार कर रही थी। इसके बाद नमन के परिजनों का कहना था कि नमन जो है तीन दिन पहले दोस्त के बुलाने की बात बोलकर निकला था घर से और हमें आशंका है कि लड़का जो है नमन दोस्त उसके लोगों के द्वारा हत्या कर दी गई है या फिर गायब कर दिया गया है। इसमें नमन का दोस्त विशाल वैभव शामिल है जो बेगूसराय ज़िले का रहने वाला है। जब वो अपने घर से निकला उसके बाद वापस नहीं आया। तो लोग का कहना है, परिवार वालों का भी कहना है कि हमने काफ़ी खोजबीन की, बेगूसराय से लेकर मुंगेर तक गए। कुछ लोगों ने कहा कि वह पानी में डूब गया है। इसके बाद गोताखोरों की मदद से खोजबीन भी की गई, लेकिन उसका कोई पता नहीं चल सका। मुंगेर ज़िले के सुल्तान बाबू घाट पर नमन की गाड़ी बरामद होने की जानकारी मिली थी, लेकिन उनका बेटा अभी तक नहीं मिला है। तो police ने इस पूरे मामले में अब FIR दर्ज कर लिया है और police जो muzaffarpur police है, मुंगेर पुलिस के साथ मिलकर, क्योंकि घटना स्थल है जहां गाड़ी मिली थी नमन की, उस स्थल की जो था, थाना क्षेत्र है वहां पर ये FIR दर्ज किया गया है और साथ ही में muzaffarpur की जो सदर थाने की police है वो दोनों मिलकर आपस में कोऑर्डिनेट कर इस पूरे घटनाक्रम की छानबीन में लगे हुए हैं। आखिर नमन गया कहाँ, police इसकी छानबीन कर रही है। सबसे बड़ी बात है कि जो परिजनों का आरोप था कि FIR दर्ज नहीं किया गया है, तो police ने कानूनी प्रक्रिया के तहत इस मामले में FIR दर्ज कर लिया है और आगे की छानबीन शुरू कर दी है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।